Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for your examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है twelfth April 2023। So friends, as you know, I always remind you, download the Beepedia, download the PDF ताकि आप रिवाइज कर पाओ। शुरू करते हैं आज का हमारा पहला न्यूज़ से जो कि है रिलेटेड टू डायरेक्ट टैक्सेस। तो देखो, ये एज एन इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन ये है कि जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है देश में, सबसे आगे कौन है? मुंबई है सबसे आगे, उसके बाद दिल्ली है, उसके बाद बेंगलुरु, उसके बाद चेन्नई और हैदराबाद। तो न्यूज़ को कुछ इस प्रकार लिखा गया है कि जो बेंगलुरु है उसका न्यूज़ मतलब उसका जो कलेक्शन है वो दिल्ली के पास पहुंच रहा है। अगर आप परसेंटेज वाइज देखोगे तो मुंबई कितने में है? 29.8% शेयर मुंबई का है। मतलब पूरे फाइनेंशियल ईयर 23 में यूनियन गवर्नमेंट को जो भी डायरेक्ट टैक्स मिला उसमें से 30% मतलब 29.8 किसका है? मुंबई का है। उसके बाद है दिल्ली का 12.5%, फिर है बेंगलुरु का 12.3%, फिर है चेन्नई का 6.4%, फिर है हैदराबाद का 5.3%। तो आप देखो मुंबई का शेयर कितना बड़ा है। तो एक ये न्यूज़ मतलब ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन किस सिटी से सबसे ज़्यादा है, and it is very obvious, financial capital Mumbai है तो मुंबई ही आगे आएगा, राइट। तो आ, कितना डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन हुआ? रुपीस 16.16 ट्रिलियन हुआ, ठीक है, ये आपको ध्यान में देना है। बढ़ते आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है IMF cuts India's FY twenty four growth forecast, projection of 5.9 among lowest and inflation pegged at 4.9। जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है उन्होंने सबसे पहले ये बोला था कि जो इंडिया का एफ वाई ट्वेंटी फोर मतलब जो करंट फाइनेंशियल ईयर है वो 6.1% से ग्रो करेगा। अब उन्होंने कम कर दिया उसको। अब वो ये बोल रहे हैं कि इंडिया अब 5.9 से ग्रो करेगा। आप देखो ऐसा उन्होंने इंडिया के साथ नहीं और भी कई सारे कंट्रीज़ के साथ किया है। चाइना का उन्होंने रिटेन रखा है 5.2, यूएस का पहले 1.4 बताया था, अभी 1.6 बता रहे हैं। यूरो एरिया का पहले 0.7 बता रहे थे, अभी 0.8 है। तो इस प्रकार से है। और यूके एकमात्र कंट्री है जो कि नेगेटिव ग्रोथ पे जाएगा, ठीक है, बट उस पर भी कम होगा, नेगेटिविटी कम होगा। सो इंडिया का जो ग्रोथ प्रोस्पेक्टिव है या प्रोजेक्शन है अलग-अलग एजेंसी द्वारा, ये आपको याद करना होगा। इकोनॉमिक सर्वे में 6.5 कहा गया है, ADB 6.4, RBI 6.4, world bank 6.3 and so on. ये आपको याद रखना होगा। चलो बढ़ते आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है भेल लेड ग्रुप बैक्स 9.6 के करोड़ ऑर्डर फॉर 80 वंदे भारत ट्रेन। आपको पता होगा वंदे भारत जो सफ़ेद वाली ट्रेन है, राइट, उसको प्राइम मिनिस्टर कुछ दिन पहले दो एरिया से लॉन्च किए हैं, मतलब एक चेन्नई एक तमिलनाडु से वो लॉन्च हुआ है। तो टोटल देश में अभी 13 वंदे भारत एक्सप्रेस 13 डिफरेंट रूट्स में चल रहे हैं।
सो इन वंदे भारत का जो गवर्नमेंट का मोटिव ये है कि देश में 400 ट्रेन चले और अभी जो ट्रेन चल रहे हैं ये सब सिटिंग है, तो स्लीपर ट्रेन भी चलाने का आ, ये है आगे आने वाले दिनों में। तो भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड को ये बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है साढ़े नौ हज़ार मतलब नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ का, जहाँ पे they will manufacture 80 sleeper sleeper class Vande Bharat Express over a period of six year, मतलब सेवेंटी टू मंथ के आ, अंदर ये पूरा ऑर्डर पूरा किया जाएगा। एक ट्रेन का लागत कुछ 120 करोड़ रुपए का आएगा, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पीस ऑफ न्यूज़ है, आपको पढ़ना है। भेल को ये ऑर्डर मिला हुआ है। भेल के साथ और ये कौन जुड़ा है इसमें, बहुत लोग हैं। इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री चेन्नई है, फिर आ, इस पे आपका टीटागढ़ वैगन्स है जो कि टेक्नोलॉजी पार्टनर है। और इस इस ऑर्डर पे ये भी है कि 35 साल का जो मेंटेनेंस है ये भी कौन करेगा, भेल करेगा उस ट्रेन्स के। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। अब जाते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में। Again it is very important कि ICICI to offer EMI for UPI payment. तो देखो ईएमआई यूपीआई पेमेंट के ऊपर में सबसे पहले तो RBI द्वारा परमिशन के बिना कोई चालू ही नहीं कर सकता, नहीं तो पे लेटर तो बहुत है। तो RBI ने अभी जो सिक्स अप्रैल 2023 में जो मॉनेटरी पॉलिसी हुआ है वहाँ पे RBI ने यूपीआई के स्कोप को एक्सपेंड किया है। वहाँ पे RBI ने ये बताया है कि यूपीआई अब ईएमआई पे भी हो सकता है, मतलब उसके स्कोप को बढ़ाया जा रहा है एंड उसको प्री सैंक्शन क्रेडिट लाइंस में भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक आईसीआईसीआई का प्रोडक्ट है आईसीआईसीआई बैंक पे लेटर, जो कि आईसीआईसीआई ने 2018 में लॉन्च किया था। वो अब तक अलग सिस्टम पे चलता था, मतलब पेमेंट हो जाने के बाद लोगों को पे करना पड़ता था उस वैलेट में। अब यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक देश का पहला बैंक बन गया है। उसमें क्या होगा, जो दस हज़ार से ऊपर के ट्रांजैक्शंस आईसीआईसीआई के ऐप के थ्रू होगा, राइट, तो वहाँ पे कस्टमर्स को ऑप्शन ये मिलेगा, मतलब आपको मुझे जो भी कस्टमर्स हैं उनको ऑप्शन ये मिलेगा कि हम उसे डायरेक्ट कन्वर्ट कर सकते हैं तीन, छः या बारह महीने की ईएमआई में, जैसे जैसे जिसका ऑफर आएगा वैसे, राइट। तो ये आपको याद करना होगा कि आईसीआईसीआई बैंक देश का पहला लेंडर बन गया है to introduce this feature to its customer, buy now pay later scheme on the UPI credit. ठीक है, चलो बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। हुए four states raises 5800 crore via SDL at bond auction. देखो SDL का मतलब क्या है, स्टेट डेवलपमेंट लोन। जिस प्रकार central government government security issue करती है आ, अपने डेफिशिएट और अपने दूसरे काम के लिए, वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट स्टेट डेवलपमेंट क्या करती है? स्टेट डेवलपमेंट लोन उठाती है एट बॉन्ड ऑक्शन। तो ये चार स्टेट्स ने अभी RBI से, मतलब RBI क्योंकि उनका भी, RBI का एक फंक्शन क्या है, बैंकर टू द गवर्नमेंट, तो RBI स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी बैंकर है, इसीलिए 5,800 करोड़ कौन उठा के दे रहा है? RBI इन बैंकों को उठा के दे रहा है। अगर आप कैलेंडर के हिसाब से जाओगे तो कैलेंडर में आप ये देखोगे कि टोटल 22,500 करोड़ अप्रैल के पहले वीक में पूरे स्टेट्स ने उठाना है, तो उसमें से 5,800 करोड़ ऑलरेडी चार स्टेट्स ने उठा लिया है। सो एक ये न्यूज़ था। अब चलेंगे आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है रिगार्डिंग सिटी बैंक और Japan international cooperating agency JICA, right. ये लोगों ने, ये दोनों बैंक ने इंडसइंड बैंक को को फाइनेंसिंग पार्टनर बनाया है। मतलब इंडसइंड बैंक अब फार्म सेक्टर में लोन प्रोवाइड करेगा, लेकिन ये जो लोन का पैसा है ये कहाँ से आ रहा है? सिटी बैंक ने 30 मिलियन का क्रेडिट दिया है और, आ, आ, और जो जीसा है उन्होंने जापानीज करेंसी येन में 13 बिलियन लोन के तौर पे दिया है। तो ये पैसा यूज करके इंडसइंड बैंक क्या करने वाली है, आने वाले दिनों में फार्म सेक्टर में अपना एरिया और अपना जो लेंडिंग कैपेसिटी है उसको एनहेंस करने वाली है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन बन सकता है कि एक तो आपको सवाल ये पूछ सकता है कि सिटी बैंक एंड जीसा ने किसके साथ किसको फाइनेंसिंग पार्टनर बनाया, को फाइनेंसिंग पार्टनर। या आपको ये पूछ सकता है कि इंडसइंड बैंक का को, को फाइनेंसिंग पार्टनर कौन है, राइट। तो इट्स सिटी एंड जीसा। सो ये आपको याद करना होगा। चलते आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पहला वंदे भारत एक्सप्रेस राजस्थान का आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये करने वाले हैं, इनॉग्रेट करने वाले हैं। ये कहाँ पे चलेगा? ये जयपुर और दिल्ली कैंट रेलवे स्टेशन के बीच में चलेगा, ठीक है। चलो बढ़ते आगे। इससे आज का न्यूज़ ख़त्म होता है। With this, unfold your potential with ixamBee. All the best for all the exams that you are preparing, and always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.